भारत के अंदर तब्दीली इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से क्या तब्दीलियां आप देखते हैं? आपने एक तो ज़ाहिर बात है थ्योरेटिकली पढ़ते थे, इंटरनेशनल मीडिया को देखते थे, सुनते थे, लेकिन now you are वो जिसे कहते हैं ना ऑन ग्राउंड जीरो, कैसे देखते हैं? ज़रा हमसे एक्सपीरियंस शेयर करें।
पूरा शहर जो है वो दुल्हन की तरह सजा है क्योंकि ट्यूलिप फेस्टिवल चल रहा। उसके बाद शाम को हम जब बैठे, दोस्त जो हमारे लोकल दोस्त बैठे, और हमने दिल्ली की खासकर खूबसूरती और दिल्ली के पास की बातें की, क्योंकि मेरे साथ जो मेरे दोस्त हैं मेरे हम उम्र है, जिन्होंने टाइम दिल्ली के अंदर गुजारा है, जिन्होंने दिल्ली बनते देखी है। जब बातें हमने शुरू की तो हम अशोका होटल है यहाँ पे, बहुत बड़ा एक होटल है, एटीज में बना। फिर अब जब बातें कर रहे थे कि किस तरीके से एशियन गेम्स हुई यहाँ पे, तो कौन-कौन से होटल बने, फिर उसके बाद जी ट्वेंटी हुई तो क्या-क्या हुआ, और उसके बाद जो भी वाकयात होते हैं क्या-क्या हो रहा है। इस वक्त अगर देखा जा देखा जाए तो दिल्ली जो न्यू दिल्ली है बिलखसूस, वो दुनिया का कैपिटल बनता नजर आ रहा है। वो इस तरीके से आप जरा इसके एक साल का पूरा स्केड्यूल देख लें, चाहे वो जी ट्वेंटी हो या चाहे अभी हम जो बात करना चाहेंगे रैसिना हिल के बारे में, रैसिना समिट के बारे में, और ये एवरेज हो चुका है कि पंद्रह पंद्रह फॉरेन मिनिस्टर आ रहे हैं, बीस बीस यहाँ पे। आप उस बात को छोड़ें चीमा साहब, एक एक तो चले गवर्नमेंट की इन्वॉल्वमेंट को छोड़े, यहां अंबानी साहब के बच्चे की शादी हो रही है हफ्ते बाद जमन नगर के अंदर, वहां पे एक नया एयरपोर्ट बना दिया गया है सिर्फ उस शादी की वजह से। और वहां पे आ कौन कौन रहा है, उसमें जुकरबर्ग आ रहा है, उसमें कतर का सदर आ रहा है, उसके अंदर माइक्रोसॉफ्ट का सीईओ आ रहा है, उसमें डोनाल्ड ट्रंप की लड़की इवांका आ रही है। तो ये सारी चीजें जब आप देखते हैं, और उसके बाद एक और चले उसे आगे चलते हैं, इस वक्त नेवल एक्सरसाइज हो रही है श्रीलंका की, मालदीव की, और ऑब्जर्वर है बांग्लादेश है साथ उसके। नेवल एक्सरसाइज हो रही है इस वक्त उनकी। और चीमा साहब दर हकीकत ये एक दिन में सफर तो जाहिर नहीं हुआ, उसके पीछे एक पूरी हिस्ट्री मौजूद है। इसमें कई प्राइम मिनिस्टर्स की कमिटमेंट्स जो है मौजूद है, आप बिल्कुल उनको डिनाई नहीं कर सकते। मनमोहन सिंह, डॉक्टर मनमोहन सिंह जो कि इकोनॉमिस्ट थे, उनका रोल नहीं निकाला जा सकता। इसमें से वाजपेयी साहब का रोल इसमें से नहीं निकाला जा सकता। इसमें कई ऐसे थे प्राइम मिनिस्टर जो कि जो कि नेशनलिस्ट थे। मोदी साहब is not the only nationalist person to begin with, he has gone to the extreme, he has taken to the the youth and agenda to the next level. लेकिन पिछले लोग भी जो थे वो भागकर लंदन जाके नहीं बैठे, वो यहीं बैठे। उनके ऊपर करप्शन की स्टोरियां मौजूद नहीं है। उन्होंने अपने स्केड्यूल नहीं बनाया कि तीन साल तुम लूट लो, दो साल हम लूट लेंगे। वहां यहां नहीं इस तरह का हुआ काम।
यहाँ वाजपेयी का लड़का जो है वो लीडर नहीं है। यहाँ मनमोहन सिंह की लड़की इलेक्शन नहीं लड़ रही। मोदी साहब के भाई का नाम किसी को नहीं पता कौन है। आ, चले छोड़े आप, इनसे तो नफरतें हैं आपकी, आप जहां बैठे हैं आपके, आपका इनके साथ नफरत का एक बहुत बड़ा एक बैकग्राउंड मौजूद है। बांग्लादेश चल चलते जो आपका हिस्सा था, हसीना वाजिद ने अभी तक अपना वारस डिक्लेयर नहीं किया, और आपको मैं बता चुका हूं कि आप क्या हैं। आपके एक बंदे के नाम से भुट्टो उतार दिया जाए तो उसका, उसका पीछे बचता ही कुछ नहीं। दूसरी है उसकी फैमिली है, अब उनके पोते दोते हैं, उनके लिए भी हल्के देखे जा रहे हैं। एक मुर्शद जेल के अंदर बैठा है, उसकी बहनें दो हैं, वो अब सियासत में आ चुकी है। हलीमा बाजी जो है वो मुसलसल सियासी बयान भी दाग रही है, जर्नल, जर्नलिस्टों की बेइज्जतियां भी कर रही है, सब कुछ हो रहा है। क्या वजह है? आप अकल के इतने सारे, आप, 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 आपकी अकल बिल्कुल बंद हो चुकी कि this is not how the world operates, this is not the world move on goes on. फिर आपके साइंस और इंग्लिश और मैथ के साथ दुश्मनी, नफरतें। फिर आपसे जब बात की जाए तो मजहब का तड़का लगा के आप छह सौ, आप छठी सदी का खुलफा राशिदीन के दौर के ख्वाब देखना शुरू कर देते हैं। हालांकि इस्लाम आपके लिए फॉरेन रिलीजन है, आपने उसको समझने की कोशिश ही नहीं की इस्लाम है क्या। जिहाद करने के लिए सर्टन सर्कमस्टेंसेस की जरूरत होती है, तब जिहाद आप पर लाजम होता है। आप हर बात के ऊपर जिहाद कर देते हैं, आप फौरन हर बात के ऊपर। गाजा के ऊपर अरबी इतने परेशान नहीं है जितने आप परेशान हैं, लेकिन आप टीटीपी लिए, टीटीपी के लिए आपके पास कोई मंसूबा मौजूद नहीं है जो घुस के मार रही है, उसके लिए कोई मंसूबा नहीं है। गजा की तैयारी है, आप, आप गजा के लिए तैयार हैं। पता नहीं, मेरे तो समझ से बाहर है कि आप ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में एंटर किस तरह होंगे। आपके जो लीडरान हैं, आपका जो ग्रुप इकट्ठा हुआ है जिसने कहा है कि हम अगली पीडीएम टू बनाएंगे, उनके ट्वीट अकाउंट कोई और ऑपरेट करता है। वो ट्विटर कोई नहीं समझते कि ट्वीट क्या चीज है, साइंस को समझना तो उनके बस की बात नहीं। और आप अब इस वक्त डिमांड कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग भी उर्दू में की जाए ताकि हमने जो टूटी फूटी तरक्की की है उसको भी खत्म किया जाए। चले कर लें, ये होता है तो करेंगे, ठीक है। लेकिन आज चीमा साहब, मैं खास बिलखसूस जब मैं यहाँ लैंड किया तो उस वक्त रायसीना स्टेट समिट हो रही थी, उसके बारे में मैं थोड़ा सा, मैं खुद भी अब स्टूडेंट माई सेल्फ, उसकी नवी समिट हुई है यहाँ पे, और उसके लिए थीम उनका था चतरंगा, उसका उन्होंने नाम रखा था क्योंकि चार उनके ऑब्जेक्टिव थे। और सबसे बड़ी बात जो मुझे पता चली है चीमा साहब कि this is bipartisan non profit organisation, it's not our organisation, it's a think tank.
Bipartisan think tank, और यूथ है इसको जो इसको लीड करती है, राहुल बनर्जी उसका, उसके, उसके फाउंडर है, इज अ यंग मैन। तो इनके इसमें ओरिजिनली इनका थीम में था conflict, contest, corporate and create. और ग्रीस के प्रेसिडेंट जो थे, इस दफा प्राइम मिनिस्टर जो आए, वो इसके चीफ गेस्ट थे। मोदी साहब ने इसको इनॉग्रेट किया था। और basically fundamentally they discuss geopolitical and geo economic issues of the region. दो चीजें इसमें से जो मुझे सबसे ज्यादा, अ, इसमें इंटरेस्टिंग, इंटरेस्टिंग लगी, इंटरेस्टिंग तो मेरे लिए पिछले दिनों में, अ, cheema साहब जब अब तकरीबन हफ्ता दस दिन मेरी तबीयत भी ठीक नहीं थी, जिस वजह से हम, अ, अ, शो नहीं कर सके, उसमें एक, अ, बल्कि किसी वक्त हम डिस्कस करेंगे म्यूनिख सिक्योरिटी जो कॉन्फ्रेंस थी म्यूनिख के अंदर हुई है, वो हम डिस्कस नहीं कर पाए, लेकिन मैं उसको वहां ऑब्जर्व करता रहा हूं। बिलखसूस डॉक्टर जयशंकर साहब जब बैठे टोनी ब्लिंकन के साथ और जर्मनी की फॉरेन मिनिस्टर के साथ जब बैठे, और उनसे रशिया के रिलेशनशिप के बारे में क्वेश्चन वहां भी किया गया था, और उन्होंने, मैं I am surprised, surprise इसलिए था to see the confidence of doctor Jaishankar sitting next to Tony Blinken, और उन्होंने जो उस पर जवाब दिए हैं रशिया के हवाले से और गाजा के हवाले से। अब और उन्होंने बिल्कुल क-, उन्होंने जो लफ्ज शुरू किया था, जो कि मीडिया ने भी बहुत पिक किया, कि world need to appreciate, uh, my, my, my intellect और उनकी स्ट्रेंथ। अब उसमें मैं उन्होंने बिल्कुल बिलखसूस इसी रायसीना समिट के क्लोजिंग के ऊपर भी जाके डॉक्टर जयशंकर साहब ने यही बात की थी। उन्होंने बात की है कि it makes sense to give Russia multiple options, और उन्होंने बिलखसूस ये बात की है रशिया चाइना टाइज के हवाले से। और बिल्कुल मैं बिल्कुल एग्री करूंगा कि रशिया के पास ऑप्शंस होने चाहिए इस वक्त। इस तरह जिस तरीके से आज आ, आ, हमारे आ, जो बीमार सदर हैं बाइडन साहब, उन्होंने फिर दोबारा एक तो वहां जो वो उनका अपोजिशन लीडर था जिसको कहा जाता, कुछ लोग कहते हैं मारा गया है, कुछ कहते हैं कत्ल किया गया, उसकी बीवी और बच्ची को साथ लेकर बैठे थे, बाहर निकले हैं तो उन्होंने कहा कि हम रशिया के ऊपर मजीद सैंक्शंस लगाएंगे कि जो पहले भी काम नहीं कर रही है। दूसरी तरफ सेवेंटी वन ईयर्स ओल्ड पुतिन जो है, उन्होंने एक एटॉमिक बॉम्ब कैरियर फाइटर जहाज के अंदर थर्टी मिनट की उन्होंने उसमें उसके अंदर कॉकपिट में ट्रेवल किया है। अब उसको लोग तो कहते हैं जी कंपैरिजन, कंपैरिजन तो होगा, दो सुपर पावर्स हैं तो उनके दो लोगों के बारे में देखा तो जाएगा कि इनकी इनकी फिजिकल स्ट्रेंथ या इनकी मेंटल स्ट्रेंथ क्या है। वेस्ट हमेशा प्रोपेगेंडा करता है कि पुतिन इज डाइंग। आज मैं जब उसके बारे में आर्टिकल पढ़ रहा था तो उस फाइटर जेट के अंदर ट्रेवल करने के लिए you have to be physically fit, your heart has to be pumping the right amount of oxygen to your body, otherwise you cannot travel in it. उसमें वो थर्टी मिनट ट्रेवल किया है वर्सेस मेरे बुजुर्ग रहनुमा जो है, जो वो जहाज की सीढ़ियां नहीं चढ़ सकते, तो उनको पकड़ कर ले जाना पड़ता है, पकड़ के उतार स्टेज पे ले जाए उन्हें पता ही नहीं चलता उतरना किस तरह है। तो इस वक्त आ, मैं समझता हूं कि डॉक्टर जयशंकर साहब ने बिल्कुल सही कहा है कि, और दूसरा बिल्कुल उसके साथ उन्होंने एक और भी स्टेटमेंट दी है रशिया के हवाले से, जो कि उससे भी ज्यादा जबरदस्त है। उन्होंने कहा कि we have stable and friendly relationship with Russia. बल्कि कल परसों भी हम जब यहाँ पे हम कुछ दोस्त बैठे थे तो भारत और रशिया के रिलेशनशिप को जब डिस्कस किया गया है तो भारत और रशिया के रिलेशनशिप को एक दिन के नहीं है, उसकी तो बहुत बड़ी एक हिस्ट्री मौजूद है। और मेरे ख्याल में यहाँ भी सुनने में ये भी आ रहा है कि भारत और China they are talking about it, उनके उनकी भी मुलाकातें भी हो रही हैं, बातें भी हो रही हैं, बैकडोर चैनल भी यूज हो रहे हैं, जिसपे मुझे तशवीश ये है कि आपकी हिमालय से ऊपर जो दोस्ती है, अगर आ, उस बल्कि उसका रिजल्ट निकल चुका है कि बॉर्डर के ऊपर फ्लैग ऑपरेशन जो है वो भी हो चुका है। अगर भारत ने रिलेशनशिप चाइना के साथ ठीक कर लिए तो फिर आप चाइना को चाइना को क्या बेचा करेंगे आप? वैसे तो आप आजकल कैंप छोड़ चुके हैं, चाइना का कैंप छोड़ चुके हैं आप, बल्कि आप मेरे ख्याल में तो कह चुके होंगे कि आप अपनी सड़कें उठा के ले जाना चाहते हैं तो चाइना वापस ले जाए, हमें नहीं चाहिए सी पैक, क्योंकि you have completely gone to the American camp. छह बिलियन डॉलर जो आईएमएफ से आपने मांगा है, हो सकता है वो आपको सात बिलियन डॉलर दे दें, ये भी पॉसिबिलिटी, क्योंकि आप आपने जो उनको कमिटमेंट्स दी है, they are happy with you, you are happy with them. अब देखें, अब वो छह बिलियन जो आ रहा है उसके बारे में भी लोगों ने बातें करनी शुरू कर दी हैं। आपने 26 जो कंडीशंस थी, जो अभी आखिरी किस्त आपने आईएमएफ से लेनी थी, 26 कंडीशंस में से 25 कंडीशंस आपने उनकी एक्सेप्ट करके दे दी है। 26 का आपने वादा, ये 26वीं कंडीशन का वादा आपने ये किया है कि जो ही नेशनल असेंबली बैठती जाएगी वो 26वीं कंडीशन भी आपकी पूरी कर दी जाएगी। और 6 बिलियन आपने अभी तक पैकेज उनको दिया तो नहीं है, लेकिन आपकी तरफ से भी ख्वाहिश का इजहार है और वो भी राजी है दूसरी तरफ से भी देने वाले। आ, लेकिन आ, मुझे ये समझ नहीं आ रही कि किसी इंसान के मुंह से ये नहीं सुना गया कि छह बिलियन डॉलर का होगा क्या, ये कहां जाएगा ये। कुछ लोग दबे लफ्जों में खुद ही आप खुद ही मेरे जैसे लोग जो जवाब दे लेते हैं, खुद ही सवाल करके जवाब दे लेते हैं, वो तो ये कह रहे हैं क्योंकि मार्च के अंदर आपने बहुत ज्यादा 25-26 बिलियन डॉलर की किस्तें देनी है लोन की, शायद उसमें इस्तेमाल होगा। लेकिन कुछ मेरे जैसे लोग हैं ये भी कहते हैं कि शायद लंदन और टोरंटो के अंदर आपकी रूलिंग एलीट के जो पांच हजार लोग हैं, शायद वो अपनी प्रॉपर्टियां फिर दोबारा या पुरानी प्रॉपर्टियां ठीक करेंगे या नई प्रॉपर्टियां खरीदेंगे, बाजार लगेगा दोबारा। लेकिन किसी भी शख्स के मुंह से ये नहीं निकल रहा।
pakistan की तरफ से कि छह बिलियन का तो कह दिया कि हम छह बिलियन का पैकेज लेंगे आईएमएफ से, क्यों लेंगे ये बताने की ना ख्वाहिश है ना जरूरत समझते हैं वो, क्योंकि एक लेबर कैंप मौजूद है, 250 मिलियन लोग उस लेबर कैंप के अंदर कैद हैं और सिर्फ 5000 लोगों के खर्चे लंदन और टोरंटो में वो पूरे कर रहे हैं। और दुख के साथ मैं जहां बैठा हूं cheema साहब, मैं जहां बैठा हूं यहां से 150 मील के फासले पे मेरी मादरे मिल्लत है और सिसक सिसक की एड़ियां रगड़ रगड़ के मिनटें लेकर के दुनिया सारी से खैरात मांग मांग के चल रही है। मैं जहां बैठा हूं ये भी चाणक्य सिविलाइजेशन का ही एक हिस्सा है, ये भी अर्थशास्त्र को पढ़ के ही लोग यहां से भी आगे निकल रहे हैं। यहीं से लोग इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी पढ़ के कभी वर्ल्ड बैंक चलाते हैं, कभी माइक्रोसॉफ्ट चला रहे हैं, कोई गूगल चला रहा है। आपसे साइकिल नहीं चल रहा है, ये दुनिया चला रहे हैं। मेरी समझ से बाहर है cheema साहब।
pakistan में हाल ही में संपन्न हुए चुनाव के बाद भी अभी तक प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति पद के लिए ताजपोशी नहीं हो पाई है। गठबंधन में जोड़-तोड़ का दौर चल रहा है। नवाज शरीफ की पार्टी पीएमएलएन और बिलावल की पार्टी पीपीपी ने गठबंधन से सरकार चलाने की हामी भर ली है। हालांकि किस दिन राष्ट्रपति पद के लिए ताजपोशी होगी, इसकी तारीख तय नहीं हो पा रही। इसी बीच ताज़ा खबर के अनुसार pakistan में 9 मार्च तक राष्ट्रपति चुनाव कराने की तैयारी की जा रही है। pakistan में आम चुनाव के बाद लगे धांधली के आरोपों के बीच अब 9 मार्च तक नए राष्ट्रपति का चुनाव होने की उम्मीद की जा रही है। डॉन समाचार पत्र के सूत्रों के हवाले से बताया कि pakistan निर्वाचन आयोग ईसीपी संसद के उच्च संसद सीनेट के आधे सांसदों का 6 साल का कार्यकाल पूरा करने के बाद उनकी सेवानिवृत्ति से 2 दिन पहले 9 मार्च तक देश के राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव कराने के लिए तैयार है। pakistan पीपल्स पार्टी के एक वरिष्ठ पदाधिकारी ने कहा, सभी 4 प्रांतीय विधानसभाओं के गठन के बाद वर्तमान सीनेटर राष्ट्रपति का चुनाव करेंगे। उन्होंने कहा कि चुनाव 9 या 10 मार्च को हो सकता है। pakistan मुस्लिम लीग नवाज पीएमएलएन शहबाज शरीफ के नेतृत्व में केंद्र में गठबंधन सरकार बनाने के लिए तैयार 6 दलीय गठबंधन ने पहले ही देश के शीर्ष संवैधानिक पद के लिए आसिफ अली जरदारी को अपना सर्वसम्मत उम्मीदवार घोषित कर दिया है। जरदारी इससे पहले सैन्य शासक परवेज मुशर्रफ के इस्तीफे के बाद सितंबर 2008 से 2013 तक राष्ट्रपति रहे थे। उधर pakistan में चुनाव धांधली का आरोप लगाने वाले अधिकारी ने यू टर्न ले लिया है। बता दें कि जिस अधिकारी ने खुद pakistan में हुई चुनाव धांधली का आरोप लगाया था, अब उसी अधिकारी का कहना है कि उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐसा दावा पीटीआई के एक वरिष्ठ नेता के दबाव में किया था।